दिल्ली को जाम मुक्त वा प्रदूर्शन मुक्त बनाने की कवायत में भारती राश्टी राजमार्क प्राधिकरण इस्टन पेरिफेरल एक्स्प्रिस वेका निर्मान कर रही है जिसके तहत ग्रेटर नोयडा में काम चल रहा है यह प्रस्ताव 2005 में पारित हुआ था इसके ल देने की प्रक्रिया भी चल रही है लेकिन किसान मुआपजा वितरन के मापदंड से संतुष्ट नहीं है जो भी हमने उनसे कहा उन्होंने कोई भी वायदा आज तक पूरा नहीं किया बस जहां सा दे जाते हैं बीच मा आते हैं बातचीत करते हैं पंदर दिन में हो जाएग गौरतलब है कि सुप्रीम कोट ने NHAI को 2018 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने की डेडलाइन भी दी है लेकिन किसानों के विरोध और मुआपजा वितरन में सरकार के भेदभाव से यह प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में चला गया है बील अकबरपुर के अन्नदाता पिछल रियल्टी मीडिया की टीम ने बील अकबरपुर जाकर वहां के किसानों से बात की हमारे देश में वैसे भी अन्नदाताओं की इस्तिती बहुत ही दैनी है और ऐसे में जब इस्टन पेरिफेरल एक्स्प्रेस वे के तहट सरकार 49 गामों का भूमी अधिकरहन कर किसानों को मुआबजा दे रही है तब भी किसानों को संतुष्ट नहीं कर पा रही है प्रसासनिक अधिकारी और NHAI के अधिकारियों के साथ किसानों की कई दौर की वारता हो चुकी है लेकिन अभी भी किसी भी तरह का रास्ता नहीं निकाला गया है एक्स्प्रेस वे का काम पूरी तरह से ठप बड़ा है इस संबन में जब हमने Noda Authority के CEO अमित मोहन प्रशाद से बात करने की कोशिस की तो उनके P.A. ने ये कहकर टाल दिया कि अभी उनके पास समय नहीं है वजह जो भी हो लेकिन किसानों के साथ देश के अनदाताओं के साथ यहाँ पर भेद भाव और वादा खिलाफी का एक नमूना आपको दिख सकता है और किसानों का भी यही आरोप है कि सरकार और NHAI के अधिकारी और प्रशाचनी का अधिकारी उनके साथ वादा खिलाफी कर रहे है आस्वासन तो दिया जाता है लेकिन जमेनी इस तरफ पर वाजिफ कोई कारिवाही नहीं की जा रही है अगर सरकार का कोई नुमाइंदा या NHAI विभाग हमारे इस कारिक्रम को देख रहा है तो इन गरीब किसानों का दर्द समझे और इसकी सहूलियत के लिए इसके निवारन के लिए कोई ठोस कदम उठाए कैमरा परिशन अनुराग दास गुपता के साथ मैं प्रशान पांडे रियल्टी मेडिया